सो tiger 3 रिलीज हुई थी 12 नवंबर को और आज इसको ऑलमोस्ट 17 डेज हो चुके हैं एंड इसका box office around 450 460 crore है। क्या कारण रहा जो कि ऑडियंस ने tiger 3 को उतना सपोर्ट नहीं किया जितना pathaan, जवान, वॉर 2 और tiger zinda hai को किया था? और मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि फ्लॉप मूवी है, ये ये जस्ट एक अबव एवरेज box office है इस मूवी के लिए। इसका बजट 300 करोड़ है और इस हिसाब से इसका ज्यादा box office हुआ नहीं है। एंड कंपेरिजन के लिए बता दूं, pathaan का बजट था 250 करोड़, जवान का था 300 करोड़ और वॉर 2 और tiger zinda hai का बजट भी दो सौ ढाई सौ करोड़ के आसपास। ओवरली यूज थीम, tiger 3 में हमको देशभक्ति और पाकिस्तान का थीम देखने को मिला, जहां काफी लोग तो इस बात से ऑफेंडेड भी थे कि इसमें ऐसा दिखाया है कि पाकिस्तान अनजाने में टेररिज्म फैलाता है। एक या दो बंदे ही हैं पाकिस्तान में जो कि टेररिज्म चाहते हैं, टेररिस्ट हैं, बाकी तो पॉपुलेशन इंडिया को पसंद करती है। और इनको भी शायद नहीं पता चला कि कब स्टोरी से भटक गए हैं और कब ये इंडिया की देशभक्ति शो करते करते पाकिस्तान को सिंपैथी शो करने लग गए। लिटरली मेरे दोस्त ने आंखें बंद कर ली थी जब वो एक सीन आया था जिसमें पाकिस्तान की school girls national anthem, India का नेशनल एंथम प्ले करती हैं पाकिस्तान की जमीन पर और पूरे पाकिस्तान के सामने। ये ऐसा लग रहा था जैसे मेकर्स ये बोल रहे हैं कि देखो हम भी देशभक्ति शो करने का ट्राई कर रहे हैं और, और अब तुमको बस मूवी पसंद करनी है। ये एक फोर्स्ड पैट्रियोटिज्म की तरह है, जैसे देशभक्ति ऐसे लग रहा है जैसे थोपी जा रही हो। एंड सेकंड रीजन है जो मुझे लगता है less marketing and lose of interest in Salman Khan. भाईजान ने पिछले 5 से 6 सालों में ना एवरेज मूवीज ही की है। सब सोच रहे थे कि ये उनका फेज है, वो tiger 3 से एंड हो जाएगा, बट नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि एक्सपेक्टेशन थी कि tiger 3 एटलीस्ट इंडिया में 400 करोड़ करेगी, बट अभी ये होता बिल्कुल नहीं दिख रहा है। सो तो मतलब इतना हम कह सकते हैं कि ऑडियंस का इंटरेस्ट कम हो गया सलमान खान की मूवीज में। एंड ऐसा शाहरुख के साथ भी हुआ था जब उसने फैन जीरो, जब Harry met Sejal, sorry flop, again S R K ने अपने आप को चेंज किया, एक्शन स्टार बन गए और जवान और pathaan से खुद को रिवाइव, शायद कोई अगली सलमान की आने वाली मूवी सलमान को भी रिवाइव कर दे। थर्ड रीजन है बैड टाइमिंग। ये वाला पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। tiger 3 रिलीज हुई थी 12 नवंबर को, यानी दिवाली वाले दिन। काफी लोग बिजी होते हैं, कुछ लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं, काफी सिटीज की ऑडियंस जो कि सिटीज में रहती है, मूवीज देखती है, वो अपने छोटे मोटे विलेजेस या टाउन्स में जाते हैं जहाँ थिएटर्स नहीं होते तो वो मूवी देख नहीं सकते एंड उनको ट्रैवल बैक करने में ऑलमोस्ट 1 वीक भी लग जाता है कईयों को। ज्यादातर ऑडियंस पहले वीक में मूवी देखना पसंद करती है एंड जब तक अगर कईयों को मूवी देखने को ना मिले तो वो लोग इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि एक हाइप होती है मूवी की, जब वो पहले वीकेंड पे देखने का ना मजा ही अलग होता है। बाद में लोग सोचते हैं कि अब कौन जाएगा, एक हफ्ता हो चुका है, ओटीटी पे देख लेंगे। मैंने खुद 18 को देखी थी मूवी, लाइक 12 को रिलीज हुई थी और मैं 18 को देखने गया था सैटरडे को। एंड थर्ड एंड और एक और रीजन था कि वर्ल्ड कप काफी हाइप थे वर्ल्ड कप, क्योंकि तुमको पता होगा कि इंडिया सारे मैच जीतते जा रही थी एंड फाइनल भी आने वाला था, तो 19 को फाइनल था। काफी ऑडियंस तो वर्ल्ड कप की वजह से नहीं देख पाई, काफी मजा आ रहा था वर्ल्ड कप के मैचेस देखने में। तो ये तीन वो रीजन थे जो कि मुझे लगता है tiger 3 जिसे काम नहीं कर पाई। तुम बताओ तुम्हें कैसा लगता है? एंड तुम ऐसी अगर वीडियोस पसंद करते हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना एंड वीडियो लाइक भी कर देना अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।